बढ़ी हुई पैदावार, ये फसल की पैदावार को 20 प्रतिशत तक बढ़ाने में मदद कर सकती है प्रतिशत। उत्पादन की बेहतर गुणवत्ता, यह अधिक स्वादिष्ट, पौष्टिक और नेत्रहीन आकर्षक बनाकर उपज की गुणवत्ता में सुधार करने में मदद कर सकता है। लंबे समय तक शेल्फ जीवन, ये खराब होने के लिए अतिसंवेदनशील बनाकर उपज के शेल्फ जीवन को बढ़ाने में मदद कर सकता है। तनाव के प्रति प्रतिरोध में वृद्धि, ये पौधे के तनाव, जैसे सूखा, गर्मी और कीटों के प्रतिरोध को बढ़ाने में मदद कर सकता है। बेहतर पौधे स्वास्थ्य, ये पौधे के समग्र स्वास्थ्य को बेहतर बनाने में मदद कर सकता है, जिससे ये बीमारी और कीटों और अन्य जैविक विकार के प्रति अधिक प्रतिरोधी हो जाता है। उर्वरकों और कीटनाशकों की आवश्यकता को कम करना, ये रासायनिक उर्वरकों की आवश्यकता को कम करने में भी मदद करता है, जिससे ये फसल उत्पादन के लिए अधिक स्थायी विकल्प बन जाता है। लक्षित रोग, बायोविटा एक रोग नियंत्रण उत्पाद नहीं है। हालांकि, ये पौधे के तनाव के प्रतिरोध को बेहतर बनाने में मदद कर सकता है, जो पौधे को बीमारी के प्रति कम संवेदनशील बना सकता है। लक्ष्य फसलें, बायोविटा का उपयोग विभिन्न प्रकार की फसलों पर किया जा सकता है, जिनमें शामिल हैं फलों के पेड़, सेब, अमरूद, आम, केले, नारियल। सब्जियां, टमाटर, मिर्च, फूलगोभी, शिमला मिर्च, कद्दू। खेत की फसलें, कपास, सोयाबीन, धान, गेहूं, मूंगफली। आभूषण, गुलाब, गुलदाउदी।